Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए बहुत ही प्यारा सा ये दो कलर में pattern लेकर आई हूँ और इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। लेडीज़ कार्डिगन में, gents sweater में और बच्चों के sweater में तो ये बहुत ही प्यारा लगता है। देखिए बिल्कुल स्माइली सा लगता है। बहुत ही सुंदर सा pattern है और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम इस pattern को बनाना सीखेंगे। इस pattern को बनाने के लिए देखिए हमें यहाँ पर छः के मल्टीपल में फंदे लेने हैं और पांच फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को बनाएं, छः के मल्टीपल में फंदे डालें और पांच फंदे एक्स्ट्रा रखें तो आपका डिज़ाइन बिल्कुल फिट आएगा। और देखिए छः सिलाई का हमारा pattern है, दो सिलाई हमारी इस कलर की बनेगी और चार सिलाई हमारी इस कलर की बनेगी। देखिए इसका रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड है और ये pattern भी हमारा रॉन्ग साइड से ही स्टार्ट होगा। तो ध्यान से देखिएगा और चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इस pattern को बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर छः के मल्टीपल में फंदे लिए हैं, यानी कि अट्ठारह फंदे और पाँच इसमें प्लस कर दिए तो टोटल हमारे ये तेईस फंदे हैं, यानी कि ट्वेंटी थ्री फंदे हैं। और ये मैंने बॉर्डर बुनकर रखा है। अब देखिए रॉन्ग साइड से यहाँ से हमारा pattern स्टार्ट होगा, तो ध्यान से देखिएगा। देखिए पहला फंदा हम स्टिच का बुनेंगे उल्टा, क्योंकि उल्टी सिलाई है। अब धागे को पीछे कर लेंगे और तीन फंदे हम देखिए सीधे बुनेंगे। अब धागे को पीछे ही रहने देंगे और तीन फंदों को हम बगैर बुना उतार लेंगे। देखिए देखिए अब फिर से हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, तीन फंदों को बगैर बुना उतार देंगे। ये देखिए तीन फंदे सीधे बुनेंगे, तीन फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, फिर से तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए लास्ट का फंदा स्टिच का, इसे उल्टा बुन लेंगे। तो ये सिलाई यहीं पर देखिए कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं यहाँ पर देखिए सीधी सिलाई में, देखिए इस तरीक़े से ये बन गया हमारा pattern. आप देखिए ध्यान से देखिएगा, ये वाली सिलाई भी हम उल्टी ही बुनेंगे। तो देखिए किस तरीक़े से पहला फंदा स्टिच का सीधा बुन लेंगे, ये तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को आगे ही रहते रहने देंगे और ये तीन फंदे बगैर बुने उतार देंगे। फिर से हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। और फ्रेंड्स ये वाला धागा जो हम छोड़ेंगे इसको ना तो बहुत ज़्यादा टाइट करें ना बहुत ज़्यादा लूज़, बस जितने ही हमारे फंदों का गैप है इतने हिसाब से इस धागे को ढीला रहने दें। आप देखिए तीन फंदे बगैर बुने उतार देंगे।
तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे बगैर बुने उतार देंगे, तीन फंदे हम यहाँ पर देखिए उल्टे बुनेंगे, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई यहीं कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। अब देखिए उल्टी सिलाई में अब हम फिर से वही फर्स्ट कलर से बुनेंगे। देखिए और यहाँ पर पूरी सिलाई हम उल्टी बुन लेंगे। जो भी फंदे हमने बगैर बुने ये उतारे थे इन्हें भी बुन लेंगे। ये देखिए ये सिलाई भी हमने यहाँ पर कंप्लीट कर ली। देखिए आ जाते हैं सीधी सिलाई में। अब ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, अब देखिए चार फंदे हम सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, एक और फंदा बुनेंगे, यानी कि टोटल यहाँ पर पांच फंदे हमने बुन लिए। अब देखिए इन दोनों धागों को उठाते हुए देखिए ये वाला जो बीच का फंदा है इसके साथ मिलाते हुए ऐसे बुन लेंगे। ये देखिए अब चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, सॉरी पांच फंदे बुनेंगे, तीन, चार, पाँच। फिर से देखिए इस धागे को, दोनों धागों को ऐसे उठाते हुए इस बीच वाले फंदे के साथ ऐसे बुन लेंगे। फिर से पांच फंदे बुनेंगे। ये देखिए ऐसे दोनों धागों को मिलाते हुए इसके साथ बुन देंगे। ये देखिए अब यहाँ पर हमारे पास पांच फंदे हैं, इन्हें बुन लेंगे। तो ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई हमारी यहाँ पर। और देखिए दो ही सिलाई में, वैसे तो हमारा है, सॉरी चार ही सिलाई में हमारा pattern बन जाता है। देखिए अब हम बीच में गैप के लिए इसमें दो सिलाई हम सिंपल बुनेंगे। देखिए गैप आप जितना भी रखना चाहते हैं इसके बीच में उतना रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो सिलाई का गैप रखा है। तो ये दो सिलाई हम पूरी उल्टी बुन लेंगे, वो सॉरी ये वाली सिलाई पूरी उल्टी बुनेंगे। अब देखिए ये वाली सिलाई हम पूरी सीधी बुनेंगे। देखिए देखिए इस तरीक़े से एक बार फिर से ध्यान से देखिएगा।
देखिए स्टिच का फंदा है पहला, हम इसे सीधा बुन लेंगे। तीन फंदे हम वो स्टिच का फंदे को हमने उल्टा बुन लिया। अब देखिए तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, धागे को पीछे ही रहने देंगे। तीन फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, तीन फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, तीन फंदों को बगैर बुना उतार देंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं सीधी सिलाई में। एक फंदा सीधा बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे बगैर बुने उतार देंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे बगैर बुने उतार देंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे बगैर बुने उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। ये सिलाई कंप्लीट हो गई। देखिए अब कलर को चेंज कर देंगे यहाँ पर और देखिए पूरी सिलाई हम उल्टी बुन लेंगे। पूरी सिलाई उल्टी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। आप सीधी सिलाई में ध्यान से देखिएगा, पांच फंदे बुनेंगे। अब ये दो धागे उठाते हुए देखिए इस फंदे के साथ मिलाएंगे, या तो ऐसे मिला लीजिए या फिर ऐसे रखते हुए, जैसे भी आपको आसान लगता है ऐसे ये दोनों धागों को मिलाते हुए फंदे को बुनना है। फिर से पांच फंदे बुनेंगे। फिर से देखिए दोनों धागों को मिलाते हुए इस फंदे को बुन लेंगे, बीच वाले फंदे को, फिर से पांच फंदे बुनेंगे। ऐसे दोनों धागों को मिलाते हुए इस फंदे को बुन लेंगे, पांच फंदे बुनेंगे। ये देखिए दो सिलाई फिर से हम सिंपल बुन लेते हैं इसमें। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमारा pattern कंप्लीट हो गया और बहुत ही प्यारा सा pattern बनकर आया है। अब आप किसी भी प्रोजेक्ट में से बना सकते हैं। देखिए बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा pattern इस तरीके से बनकर आएगा।
और बहुत ही सिंपल और आसान सा pattern है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा डिज़ाइन? अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें। आऊँगी फिर से एक नए डिज़ाइन, एक नए pattern के साथ आप लोगों की खिदमत में। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।